जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है dharambir Singh और आज StudyWaleBaba YouTube channel पे मैं आपके सामने फिर से लेकर आ गया हूँ एक बार class 9th का जो हमारा बायो वाला चैप्टर रह गया था। फ्रेंड्स, जो fundamental unit of life cell वाला जो पार्ट हम लोग कर रहे थे, जिसमें हम लोगों ने अभी तक किया था, जो पुराना बचा हुआ जो भी हमने किया था आपको याद होगा, जैसे कि सेल्स में हमने यूनिसेलुलर, ए सेलुलर और मल्टी सेलुलर के बारे में हमने बात की थी और सेल्स कितने टाइप के होते हैं, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक, इसके बारे में हम लोगों ने बात की थी और इसके अलावा हमने डिस्कवरी ऑफ Cell के बारे में भी बात की थी। तो अब हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आज हम लोग पढ़ेंगे फ्रेंड्स स्ट्रक्चर ऑफ Cell के बारे में। और स्ट्रक्चर ऑफ Cell से पहले मैं आपको एक चीज बता देना चाहता हूँ, दो चीजों के बारे में जो जिसमें आप लोग एनसीईआरटी और बुक्स में अपने पढ़ेंगे। एक जो हमारे सामने है Nucleus और एक वर्ड होता है जिसे हम लोग कहते हैं Nucleoid. ठीक है, एक होता है Nucleus और एक होता है Nucleoid. Nucleus क्या होता है फ्रेंड्स, इन दोनों के बीच में डिस्कवर, डिस्कवर वो करेंगे हम लोग, डिफरेंस करेंगे, सॉरी। Nucleus यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है Nucleus? यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स में। Nucleoid की अगर हम लोग बात करें तो Nucleoid प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में पाया जाता है। ठीक है, Nucleus की अगर हम बात करें तो Nucleus Nucleoid के कंपैरिजन में लार्जर होता है, तो अगर ये लार्जर है तो ये फिर इसके कंपैरिजन में छोटा होगा। ठीक है, डबल मेम्ब्रेन बाउंड होता है Nucleus. कैसा होता है? Nucleus is double membrane bound. ठीक है, मतलब डबल मेम्ब्रेन चढ़ी होती है इसके ऊपर। और जहां तक Nucleoid की बात है, न्यूक्लियर, Nucleoid पे ना तो डबल ना सिंगल, Nucleoid पे तो कोई मेम्ब्रेन ही नहीं होती, इसलिए हम इसको मेम्ब्रेन लेस भी कह सकते हैं। समझ में आ रही है बात? मेम्ब्रेन लेस भी हम लोग इसके अंदर कह सकते हैं। और Nucleus के अंदर का जो फ्लूइड पार्ट होता है, फ्लूइड मैट्रिक्स होता है, जिसको हम लोग न्यूक्लियोलस कहते हैं, न्यूक्लियोलस वो इसके अंदर प्रेजेंट होता है। न्यूक्लियोलस इसमें प्रेजेंट होता है और Nucleoid के अंदर न्यूक्लियोलस एब्सेंट होता है। न्यूक्लियोलस Nucleoid में नहीं होता। ठीक है, Nucleoid एब्सेंट, Nucleoid एब्सेंट, समझ में आ गई बात, एब्सेंट। ठीक है, मेम्ब्रेन लेस मतलब मेम्ब्रेन नहीं है, मेम्ब्रेन एब्सेंट। बात समझ में आ गई होगी आप लोगों को। तो Nucleus और Nucleoid क्या हो गए? ये वो आ, वो पार्टिकल है Cell के जो कि मेन प्रोसेसिंग यूनिट है, जो मेन कोऑर्डिनेटिंग सेंटर है Cell का, Nucleus और Nucleoid, जो कि सारे फंक्शंस परफॉर्म करने में हेल्प करते हैं, Cell रेप्लिकेटिंग और बाकी सारे मेटाबॉलिक एक्टिविटीज। तो Nucleus और Nucleoid ये आपके सामने है। Nucleus जो कि यूकैरियोटिक सेल्स में पाए जाते हैं और Nucleoid जो कि प्रोकैरियोटिक सेल्स में पाए जाते हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं इससे। तो अब हम लोग फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं एक टॉपिक पे जिसको हम लोग कहते हैं Divison of labour. क्या चीज है ये? Division of labour. अब जरा सुनिएगा, Divison of labour का मतलब क्या होता है। जैसा कि इसका नाम है, डिवीजन का मतलब होता है अलग अलग डिवाइड कर देना, अलग अलग डिवाइड कर देना। क्या? लेबर। लेबर का मतलब है फंक्शंस को।
डिवीजन का मतलब हो गया डिफरेंशिएशन या डिफरेंशिएटिंग, डिफरेंशिएटिंग, ठीक है। डिफरेंशिएटिंग किसको? फंक्शंस को। इसका मतलब हर Cell को अपना अपना काम दे देना Divison of labour कहलाता है। बात समझ में आ रही होगी आपको। Divison of labour का मतलब यह है कि हर Cell अपना अपना काम करे या फिर कोई भी Cell अपना कोई काम करे, तो कुल मिला के किसी को काम देना या किसी को लेबर प्रोवाइड करना ही Divison of labour कहलाता है। तो इसका डेफिनेशन में मैं लिख सकता हूं कैपेसिटी ऑफ अ Cell और इट्स पार्ट्स, ठीक है। पार्ट्स को ऑर्गेनल्स भी कहते हैं, Cell के पार्ट्स को ऑर्गेनल्स भी कहते हैं। अभी हम लोग इस चैप्टर में आगे पढ़ेंगे। Cell की ऐसी कैपेसिटी या उसके पार्ट्स की ताकि वो काम कर सके, टू डू वर्क, उसी को कहते हैं हम लोग Divison of labour. किसी भी तरह की कैपेसिटी किसी Cell की या उसके पार्ट की जिससे वो किसी भी तरह का काम कर सके, इसको Divison of labour कहते हैं। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, Divison of labour भी दो पार्ट में डिवाइडेड होते हैं। एक होता है सिंगल सेलुलर ऑर्गेनिजम्स में अंदर, ठीक है, और एक होते हैं जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जैसे कि हम लोग single cellular and multi cellular. Single cell organism के अंदर अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो अलग अलग सेल्स नहीं होते, इसमें एक ही Cell होता है, सिंगल Cell, और वही सारे के सारे all over body functions perform करता है। तो हम इसके अंदर कह सकते हैं टोटल बॉडी फंक्शंस, सारे के सारे बॉडी के फंक्शंस यही परफॉर्म करता है। इसके लिए एक वर्ड यूज किया जाता है फ्रेंड्स, आप लोग याद रखिएगा, इसके लिए एक वर्ड आता है टोटीपोटेंसी। क्या चीज है ये? टोटीपोटेंसी। देखिएगा जरा, टोटी का मतलब होता है टोटल, पोटेंसी का मतलब होता है पोटेंशियल, ठीक है। टोटी मतलब टोटल, पोटेंसी का मतलब होता है पोटेंशियल, मतलब टोटल पोटेंशियल वाला कोई भी Cell, मतलब ऐसा Cell जो कि सारे के सारे काम खुद ही कर सके, उसी को सिंगल Cell, उसी को Divison of labour totipotency कहते हैं। और जहां तक मल्टी सेलुलर की बात है तो इसमें तो कोई शक की बात ही नहीं है, मल्टी सेलुलर के अंदर अलग अलग सेल्स होते हैं और वो सारे सेल्स अपने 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 फंक्शंस परफॉर्म करते हैं। तो हम इसमें कह सकते हैं each and every cell has given its own functions, own specific functions, ठीक है। हम ये कह सकते हैं कि हर Cell को अपने अपने ओन स्पेसिफिक फंक्शंस प्रोवाइड किए गए हैं, ठीक है। बात समझ में आ गई। जैसे कि अगर हम लोग ह्यूमंस की बात करें, ठीक है, ह्यूमंस की बात करें, हमारे अंदर अलग अलग तरह के सेल्स हैं। अगर हम अपने कार्डियक सेल्स की बात करें तो कार्डियक सेल्स का सीधी सी सीधी सी बात है, ये लोग हार्ट से रिलेटेड होते हैं, तो हार्ट से रिलेटेड पंपिंग वगैरह जो भी काम है, हार्ट का रिदमिक कंट्रैक्शन कंट्रोल करना, ये सारी चीजें कार्डियक सेल्स करती हैं। इसके अलावा अगर हम नर्वस टिश्यू की बात करें, नर्वस सिस्टम की, जो कि हमारे सेंसरी ऑर्गन्स होते हैं, तो ये हमारे सेंस को कंट्रोल करते हैं। इसके अलावा अगर हम हमारे ऑडिटरी की बात करें, ऑडिटरी सिस्टम या ऑडिटरी सेल्स की, जो कि हमारे हियरिंग कैपेसिटी को कंट्रोल करते हैं। तो हमारी बॉडी में इसके अलावा भी अलग अलग तरह के सेल्स और सिस्टम्स होते हैं। तो Divison of labour का मतलब हम लोगों ने क्या समझा दोस्तों? Divison of labour का बेसिकली हमने ऐसा मत, ये मतलब समझा कि सेल्स का काम करना या सेल्स की ऐसी एबिलिटी जिससे वो एक दूसरे को काम प्रोवाइड करे और वो काम सारे सेल्स परफॉर्म करें। बात समझ में आ गई क्या? और सेल्स के अंदर इसके कंपार्टमेंट्स होते हैं फ्रेंड्स। सेल्स के कंपार्टमेंट्स को हम लोग सेल ऑर्गेनल्स कहते हैं। क्या? Compartments of cell, compartments of cells को ही सेल ऑर्गेनल्स कहा जाता है। अब दोस्तों Cell shape से cell, cell Division of Labour से आगे बढ़ के अब हम लोग Cell shape पे आ गए हैं। हमारा नया टॉपिक है Cell shape. ठीक है, हमारा नया टॉपिक है Cell shape. अलग अलग तरह के शेप्स होती हैं सेल्स की, दुनिया में अलग अलग तरह के सेल्स भी होते हैं, अलग अलग सेल्स, अलग अलग शेप्स, उनके अलग अलग तरीके, किस तरीके से वो कहाँ कहाँ पे पाए जाते हैं, उसके उसके बारे में हम लोग बात करते हैं फ्रेंड्स। Cell shape दो तरह की होती है। कुछ ऐसे सेल्स होते हैं जिनकी फिक्स शेप होती है और कुछ ऐसे होते हैं जिनकी इररेगुलर शेप होती है। Fix shape and irregular shape. मैं आपको बता दूं फिक्स शेप कैसी भी हो सकती है, स्फेरिकल, ठीक है, स्फेरिकल जैसे कि जिसका एग्जांपल है एग सेल्स। दुनिया में जितने भी एग सेल्स हैं, मोस्टली जितने एग सेल्स हैं वो सारे स्फेरिकल शेप के होते हैं। जैसे कि मैं आपको बता दूं स्पिंडल शेप एक तरह का सेल होता है, स्पिंडल शेप होता है कुछ सेल्स। जैसे कि हम लोग जानते हैं स्मूथ मसल्स की, जो हमारी बॉडी के अंदर स्मूथ मसल्स होते हैं उसके जो स्मूथ मसल का जो फाइबर होता है उसका स्पिंडल शेप्ड सेल होता है। और जैसे कि मैं आपको बताऊं इलोंगेटेड, इलोंगेटेड मतलब फैला हुआ, स्ट्रेच्ड मतलब चौड़ा थोड़ा, है ना, तो इलोंगेटेड होता है नर्व सेल। कौन सा होता है? Nerve cell is elongated cell. और अगर हम, मैं एक और आपको शेप बता दूं, डिस्कॉइडल कहते हैं उसे, डिस्कॉइडल। डिस्कॉइडल का मतलब होता है आरबीसी। डिस्कॉइडल का मतलब जैसा कि नाम है डिस्कॉइडल, थोड़ा थोड़ा ओवल में शेप्ड और थोड़ा घुमा हुआ शेप। समझ में आ गई बात? डिस्कॉइडल मतलब ओवल शेप्ड थोड़ा सा होता है। तो ये सारे अलग अलग तरह के कुछ शेप्स के एग्जाम्पल आपके सामने, स्फेरिकल, स्पिंडल शेप्ड, इलोंगेटेड और थोड़ा थोड़ा डिस्कॉइडल। ठीक है, बात समझ में आ गई होगी आपको। अब दोस्तों अगर हम बात करें इर्रेगुलर शेप की, तो इर्रेगुलर में कुछ खास बात नहीं है। इर्रेगुलर का मतलब ये ऐसा है कि वो सेल जिनका कोई फिक्स शेप नहीं है, does not, does not have fixed shape. ऐसे सेल्स जिनकी अपनी कोई शेप नहीं होती, जो कि मोस्टली आप कह सकते हैं यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स हो सकते हैं। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जैसे कि सबसे फेमस एग्जांपल है हमारा अमीबा। अमीबा एक ऐसा यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है जिसकी कोई फिक्स शेप नहीं है। ये अपना एक ही यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है जो अपना सारा काम खुद ही परफॉर्म करता है और अप-, अपने अलग-अलग तरह के शेप्स भी मेंटेन करके ये रखता है। ठीक है, कोई एक फिक्स शेप नहीं होती इसकी। अब Cell shape से आगे बढ़ते हैं हम लोग फ्रेंड्स। Cell shape के बाद अब हम लोग आते हैं Cell size पे।
ठीक है, Cell size पे आप लोग जरा ध्यान दीजिएगा इस बात पे, Cell भी अलग-अलग तरह के साइजेस के होते हैं। Cell size also varies, but एक खास बात, but cell size does not depend upon cell volume. इसका मतलब मैं आपको समझाता हूं फ्रेंड्स, याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है लाइन। इसका मतलब मैं अभी आपको समझाता हूं, उससे पहले आप जरा Cell के साइज के बारे में समझ लीजिए। दुनिया में अलग-अलग तरह के Cell के साइज होते हैं। हमारे कोर्स में दो तरह के हैं, एक तो है स्मॉलेस्ट Cell जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे। दुनिया का सबसे छोटा Cell है लिविंग Cell, जिसको कहते हैं माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा एक बैक्टीरिया है फ्रेंड्स, जी हाँ, माइकोप्लाज्मा एक तरह का बैक्टीरिया है जिसकी दुनिया में सबसे ज्यादा छोटी, आप ये कह सकते हैं दुनिया में सबसे छोटा Cell यही है, ठीक है। माइ-, माइकोप्लाज्मा सबसे छोटा, ये इतना छोटा है कि इसका साइज मैं आपको बताता हूँ, ये 0.2 से 0.5 माइक्रोमीटर तक हो सकता है, ठीक है। माइक्रोमीटर, माइक्रोमीटर का मतलब है ten raise to power six metre, तो आप इसको 0.2 into ten raise to power minus six metre भी लिख सकते हैं इसके साइज को। और छोटे से छोटे से लेकर दुनिया में लार्जेस्ट Cell भी हो सकते हैं। दुनिया में सबसे बड़ा Cell अगर आपको मालूम हो तो आप जानते हैं दुनिया का सबसे बड़ा Cell होता है ऑस्ट्रिच का अंडा, ऑस्ट्रिच एग। ऑस्ट्रिच एग एक सिंगल Cell से बना हुआ होता है जो कि सबसे बड़ा Cell होता है। और ये करीब करीब मैं आपको बताता हूँ, ये 15 से 18 सेंटीमीटर तक इतना बड़ा होता है, ठीक है। 15 से 18 सेंटीमीटर आपको लग रहा होगा ये छोटा ही तो है, लेकिन एक्चुअली ये बड़ा Cell है अपने मायने में। अगर सोचिए 15 से 18 सेंटीमीटर का एक Cell है तो बाकी सेल्स भी कितने बड़े हो सकते हैं, ठीक है। पर यही खास बात है उसकी, 15 से 18 सेंटीमीटर का उसका एक Cell होने का मतलब ये नहीं है कि, अ, ऑस्ट्रिच का साइज भी बड़ा हो, ठीक है। इट डजेंट मैटर कि ऑस्ट्रिच का साइज भी बड़ा हो, कि क्योंकि उसका Cell का साइज भी, अ, उसके एग के Cell का साइज भी बड़ा है। यही बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि जैसे कि मान के चलिए यहाँ पे एक एग्जांपल है अपने पास, एलिफेंट है। एलिफेंट एक बहुत बढ़िया, बहुत बड़ा ऑर्गेनिज्म है, आप ये कह सकते हैं बहुत सबसे भारी ऑर्गेनिज्म है अपनी धरती पे। तो एलिफेंट का साइज बड़ा है, साइज इज बिग, एलिफेंट का साइज बड़ा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि एलिफेंट का Cell size बड़ा है। तो साइज बड़ा है लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उसका Cell size बड़ा है। तो आप ये कह सकते हैं कि cell size does not depend upon cell volume. Cell के वॉल्यूम पे Cell का साइज डिपेंड नहीं करता, चाहे ऑर्गेनिज्म कितना भी बड़ा क्यों ना हो, ये जरूरी नहीं है कि उसके Cell का साइज भी बड़ा हो, ठीक है। बात समझ में आ गई होगी आपको। तो ये चीज आपको याद रखनी है हमेशा Cell के साइज के बारे में। आप इसको और जरा पढ़िएगा अपने बुक्स के अंदर, ये और भी अच्छे से थोड़ा दिया हुआ है, मैंने आपको इसका ब्रीफ कट दे दिया है और ये चीज काम आएगी आपको, हमेशा याद रखिएगा। अब फ्रेंड्स आगे आने वाले video के अंदर हम लोग बात करेंगे स्ट्रक्चर ऑफ Cell की। हम लोग बात करेंगे स्ट्रक्चर ऑफ Cell की, और structure of cell totally composite है तीन अलग-अलग पार्ट्स के अंदर। एक जिसको हम लोग कहते हैं Cell मेम्ब्रेन, एक Nucleus और एक उसका साइटोप्लाज्म। समझ में आ गई बात? सेल मेम्ब्रेन, Nucleus और उसका साइटोप्लाज्म। तो स्ट्रक्चर ऑफ Cell इन्हीं तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। इसके बारे में दोस्तों हम लोग अपने अपने अलग दूसरे जो वीडियो मैं डालूंगा उसके अंदर हम लोग बात करेंगे। तब तक आप लोग इसको देखिए, इस टॉपिक को देखिए। नीचे लिंक्स और डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको काफ़ी सारे अलग अलग तरह के लिंक्स दिए हैं जो आपकी मदद करेंगे। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।